नमस्कार आंगनबाड़ी बहनों, आंगनबाड़ी खबर की इस नई वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो आज की जो खबर मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, यह खबर खासकर सेविकाओं बहनों के लिए बहुत ही ज़रूरी खबर है। तो आइए देख लेते हैं खबर कब की है। खबर 28 बारह 2022 की है, जो शेखपुरा भास्कर से निकलकर आ रही है। तो खबर के शीर्षक में बताया गया है, लक्ष्य पर नज़र, हरनौत पीएचसी में टीकाकरण को लेकर आंगनबाड़ी कर्मियों को दिया गया प्रशिक्षण। फ्रैक्शनल इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन का टीका एक जनवरी से लगना होगा शुरू। यानी कि फ्रैक्शनल इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन जो है उसका टीका एक जनवरी से हर बच्चे को दी जाएगी। इसी का प्रशिक्षण हर आंगनबाड़ी बहनों को दी जाएगी। खबर में बताया गया है, पीएचसी परिसर में आंगनबाड़ी कर्मियों को दो दिवसीय ट्रेनिंग दी गई। ट्रेनिंग के दौरान इन्हें टीकाकरण का लक्ष्य हासिल करने के लिए जरूरी जानकारी भी दी गई। तो इस खबर में बताया गया है कि पीएचसी परिसर में आंगनबाड़ी कर्मियों को दो दिन का प्रशिक्षण दिया गया, यानी कि दो दिन का ट्रेनिंग दिया गया और ट्रेनिंग के दौरान इन्हें टीकाकरण के लक्ष्य हासिल करने के लिए अच्छी जानकारी दी गई। साथ ही वैश्विक महामारी से निपटने का टास्क भी सौंपा गया। इनके द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब देकर भी इनकी समस्याओं का समाधान किया गया। तो ट्रेनिंग के दौरान सेविकाओं बहनों ने जो सवाल किए थे उनका भी जवाब दिया गया। इस संबंध में स्वास्थ्य प्रशिक्षण जयराम सिंह ने बताया कि पल्स पोलियो का तीसरा डोज आ गया है। इसे एफ I P V यानी कि फ्रैक्शनल इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन कहा जाता है। तो जो स्वास्थ्य प्रशिक्षण जयराम सिंह थे उन्होंने सेविकाओं बहनों से बताया कि पोलियो का तीसरा डोज आ गया है। उसके बाद यहाँ बताया गया है कि टीकाकरण एक जनवरी 2023 से शुरू होगा, यानी कि एक जनवरी 2023 से इस टीका का शुरुआत की जाएगी। इस, इसके लिए आंगनबाड़ी कर्मियों व सुपरवाइजर को टीकाकरण की महत्ता बताई गई। साथ ही इस अभियान को किस तरह से सफल बनाना है इन बात की जानकारी भी दी गई। तो जो आंगनबाड़ी सेविका प्रशिक्षण ले रही थी इसके साथ सुपरवाइजर को भी इस टीकाकरण में महत्ता दी गई। उसके बाद इस टीकाकरण को कैसे सफल बनाना है इस सब चीज़ की जानकारी दी गई। प्रशिक्षण के दौरान ट्रेनर ने कहा कि गर्भवती व बच्चों को नियमित टीकाकरण से काफ़ी लाभ होता है। तो जो ट्रेनर थे उन्होंने बताया कि गर्भवती व बच्चों को नियमित टीका लेने से, यानी कि उनका टीका कभी न छूटे, तो नियमित टीका लेने से काफ़ी लाभ होता है। इससे बच्चों का बारह तरह के जानलेवा रोगों से बचाव भी होता है। तो आप यहाँ देख सकती हैं कि कितना इम्पोर्टेंट बात लिखा गया है कि नियमित टीका करने से बारह तरीके के पांच जानलेवा बीमारी से बचाव होता है। उन्होंने कर्मियों को सर्वे व ड्यू लिस्ट उद्धतम रखने की बात भी कही। साथ ही उन्होंने सभी स्कूलों व आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से 10 से 19 वर्ष के बच्चों व किशोर किशोरियों को आयरन की गोली खिलाने के लिए नीली गोली भी उपलब्ध कराई। तो उन्होंने यह भी बताया कि स्कूल व आंगनबाड़ी केंद्रों में जो 10 से 19 वर्ष के किशोर किशोरियाँ हैं, उन्हें नीली रंग की आयरन की गोली खिलाने के संबंध में भी बताई। इससे उनका सही पोषण भी हो सकेगा, कोरोना का प्रसार नहीं हो, इसके लिए विभिन्न स्तरों पर मरीजों की स्क्रीनिंग की हिदायत भी दी। नियमित टीकाकरण से बारह तरह की जानलेवा बीमारियों से बचाव होता है। तो जैसे कि आप सभी बहनों के केंद्र पर टीकाकरण होता है और माताएं या उनकी दादी लेकर के बच्चों को आती हैं टीका दिलवाने, तो आप उन सभी बहनों से, सभी लाभार्थियों से आप बता सकती हैं कि आप नियमित टीकाकरण यानी कि बच्चों को कोई भी टीका न छूटे, तो इससे बारह तरीके की जानलेवा बीमारी से बचाया जा सकता है। बीमार और बुजुर्गों की होगी निगरानी, दिया गया निर्देश। उन्होंने बताया कि सभी एएनएम को निर्देश दिया गया कि वे बुजुर्ग और बीमार लोगों को लगातार निगरानी किया जाए। जाड़े में वैसे लोगों के मौत की आशंका बढ़ जाती है। साथ ही हार्ट अटैक व ब्रेन हेमरेज से मौत के मामले में इस मौसम में काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो उन्होंने एएनएम के द्वारा बताया गया कि इस समय बुजुर्गों पर और बीमार लोगों पर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा। इसकी रोकथाम के लिए उच्च रक्तचाप के मरीजों को अस्पताल लाने की भी निर्देश दिया गया ताकि मरीजों को उचित परामर्श व दवा दिया जा सके। यानी कि इसमें मरीजों को भी अस्पताल लाने की बात कही गई है ताकि उन्हें भी दवा दिया जा सके। ट्रेनिंग में बिंदु कुमारी, राजेश कुमार, गीता कुमारी, रेणु कुमारी व अन्य शामिल थे। तो इस खबर से आप लोगों को बहुत अच्छी और नई जानकारी मिली, जैसे कि सभी सेविका बहनों का दो दिन का ट्रेनिंग लिया जा रहा है, साथ ही टीकाकरण के बारे में भी अच्छी जानकारी दी जा रही है। और यदि आपको कोई पंजी संबंधी जानकारी चाहिए तो आप आंगनबाड़ी खबर पंजी सर्च कीजिए, वहां आपको पंजी की वीडियो मिलेंगी तथा पंजी से संबंधी कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो आप कमेंट कर सकती है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। हम हमेशा आपको कुछ अच्छी और नई जानकारी देते हैं, इसलिए आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।